हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे स्टडी व्यू Education चैनल में। यदि आपने हमारे स्टडी व्यू Education चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि stenographer से रिलेटेड हर अपडेट, हर Dictation हम अपने चैनल पर लाते रहते हैं। एक बात और मैं कहना चाहूँगी स्टूडेंट से कि स्टूडेंट्स अभी हाल ही में जो Rajasthan high court stenographer 2023 का जो एग्ज़ाम स्किल टेस्ट होने वाला है, जिसके रोल नंबर भी अभी आ गए हैं, और जयपुर में जो अपना एग्ज़ाम होगा उस स्किल से रिलेटेड जो भी आपको कन्फ्यूज़न है, किसी भी प्रकार का आपने क्वेश्चन पूछना है, एफिशिएंसी एक्यूरेसी से रिलेटेड मैंने एक अलग से एक वीडियो बना के डाल दी है अपने चैनल के ऊपर, और उस, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप वहां जाकर के उस वीडियो को अच्छे से देख लें, समझ लें कि किन किन बातों का स्किल देने से पहले अपने को ध्यान रखना है। तो आज की Dictation रहेगी 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड पे। Dictation स्टार्ट होती है 5 सेकंड बाद। रेडी स्टार्ट। भारतीय अदालतों में लंबित मामलों की संख्या 5 करोड़ से ऊपर जाने लगी है, कोमा तो यह चिंताजनक है। विराम। राज्यसभा में एक लिखित जवाब में केंद्रीय विधि मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने बताया है कि भारतीय अदालतों में लंबित मुकदमों की संख्या 5.02 करोड़ से ज्यादा हो गई है। विराम। लंबित मामले हमारे लिए निरंतर चिंता का विषय बने हुए हैं। विराम। अकेले सुप्रीम कोर्ट में लंबित मामलों की संख्या उनहत्तर हजार सात सौ छियासठ हो गई है। विराम। एक अनुमान के अनुसार कोमा भारत में 10 में से 9 मामले अदालतों में लंबित रहते हैं। विराम। केवल 10% मामलों में ही त्वरित कार्यवाही चल पाती है। विराम। आखिर इतने मामले क्यों लंबित हैं? क्वेश्चन मार्क। इसका एक पहलू यह भी है कि लोग पहले की तुलना में अपने अधिकारों को लेकर ज़्यादा सजग हुए हैं, कोमा इसलिए अदालत पहुंचकर अपना अधिकार लेने की चेष्टा कर रहे हैं। विराम। वैसे बढ़ती जागरूकता जहां अच्छी बात है, कोमा वहीं मामलों का लंबित रहना बड़ी चिंता की बात है। विराम। ध्यान रहे, कोमा लोग न्याय की प्रत्याशा में ही अदालत का रुख करते हैं। विराम। ऐसे में कोमा अगर उन्हें जल्दी न्याय नहीं मिलेगा, कोमा तो वे दूसरे रास्ते अपनाएंगे, कोमा जो देश में कानून व्यवस्था की सेहत के लिए ठीक बात नहीं होगी। पैरा लंबित मामलों पर चिंता पहले भी कई बार उठी है। विराम पिछले वर्ष जुलाई में भारत के प्रधान न्यायाधीश एन वी रमना ने देश में ज्यादा लंबित मामलों पर तत्कालीन कानून एवं न्याय मंत्री किरेन रिजिजू द्वारा व्यक्त की गई चिंताओं का जवाब देते हुए कहा था कि न्यायिक रिक्तियों को न भरना इसका प्रमुख कारण है। विराम तब भी यह चिंता जताई गई थी कि लंबित मामलों की संख्या पाँच करोड़ को पार करने वाली है कोमा पर अब जब वाकई पार कर गई है कोमा तो सभी संबंधित पक्षों को सजग हो जाना चाहिए। विराम लंबित मामलों को जल्द से जल्द न्याय तक पहुंचाने के लिए सरकार और न्यायपालिका के बीच अच्छा समन्वय होना चाहिए। पिछले साल ही देश के प्रधान न्यायाधीश ने केंद्रीय मंत्री को कह दिया था कि न्यायिक रिक्तियों को भरना और न्यायिक बुनियादी ढांचे में सुधार करना जरूरी है। विराम क्या विगत एक वर्ष में इस दिशा में गंभीरता से काम हुआ है? विराम दिसंबर 2022 तक देश के 25 उच्च न्यायालयों में जजों की संख्या होनी चाहिए थी 1108, पर जज थे 778 कुल। विराम निचली अदालतों की बात करें कोमा तो जजों के पद थे चौबीस हजार छः सौ इकतीस और जज थे उन्नीस हजार दो सौ अट्ठासी मात्र। विराम इतने पद खाली कैसे हैं? क्वेश्चन मार्क आज जरूरत समग्रता में सोचने की है। पैरा मुकदमों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। विराम जैसे बताया जा रहा है कोमा मणिपुर में ही तीन मई के बाद हुए दंगों के चलते 6000 से अधिक एफआईआर दर्ज हुए हैं कोमा इनमें से ज्यादातर मामले अदालतों में जाएंगे और दोषियों को सजा मिलने में न जाने कितना समय लगेगा। क्वेश्चन मार्क यदि मणिपुर में तत्काल प्रभाव से कानून का राज कायम करना है कोमा तो अदालतों को भी त्वरित न्याय करना होगा। विराम। अपराधी लंबित मामलों में अपने बचाव की गुंजाइश देखते हैं कोमा जबकि पीड़ित को सालों बाद जब न्याय मिलता है कोमा तो न्याय अपना महत्व लगभग खोकर समाज में अन्याय को बढ़ावा देता है। विराम। त्वरित न्याय पूरी व्यवस्था की जिम्मेदारी है। विराम। न्याय और वह भी त्वरित न्याय का माहौल बनाने की कोशिश में हम चीन जैसी तानाशाही व्यवस्था का अनुसरण नहीं कर सकते कोमा पर अपनी लोकतांत्रिक सीमाओं में रहते हुए न्यायिक प्रक्रिया को तेज करने के हर संभव उपाय तो कर ही सकते हैं। विराम। भारत जैसी विशाल आबादी वाले देश समाज में अमन चैन के लिए यही होना चाहिए। स्टॉप स्टॉप। Dictation अच्छी लगी हो तो हमारे स्टडी Education को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you.